गुना में संसदीय क्षेत्र के कांग्रेस प्रत्याशी राव यादवेंद्र सिंह गुना लोकसभा सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार हैं, जिन्होंने बीजेपी प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया को टक्कर देने की बात की है। पिछोर पहुंचकर यादवेंद्र सिंह जी ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। बैठक के बाद fast samachar संवाददाता सचिन राज भट्ट से की चर्चा, देखिए खास रिपोर्ट।
नमस्कार, मैं हूं सचिन राज और आप देख रहे हैं fast samachar. हमारे साथ गुना संसदीय क्षेत्र के प्रत्याशी राव यादवेंद्र सिंह जी मौजूद हैं। आइए जानते हैं उनसे कि किस तरह से चुनाव लड़ा जाएगा और क्या कुछ उनके मुद्दे रहेंगे। आइए बात करते हैं। सर, किस तरह से ये गुना संसदीय क्षेत्र से आपको कांग्रेस ने बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है, तो आगे किस तरह से ये चुनाव रहेगा?
देखिए, चुनाव तो इस गुना shivpuri अशोकनगर लोकसभा क्षेत्र के प्रत्याशी और कार्यकर्ता तो लड़ ही रहे हैं, इसके साथ साथ में हमारे इस गुना लोकसभा क्षेत्र की हर एक मतदाता लड़ रहा है। और इस बार मतदाताओं ने मन बना लिया है कि जो भारतीय जनता पार्टी की जो भ्रष्ट सरकार है उसको उखाड़ फेंकना है। और मुद्दे की यदि बात करें तो सबसे पहले तो मैं कह देना चाहता हूं कि इतने लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी की सरकारें होने के बावजूद, जिसको वो लोग अपनी भाषा में डबल इंजन की सरकार बोलते हैं, उसके बावजूद भी आज हम अगर देखें हमारे लोकसभा क्षेत्र में, तो हमारा लोकसभा क्षेत्र मूलभूत सुविधाओं से ही वंचित है। चाहे आप पेयजल की बात कर लें, चाहे आप शिक्षा की बात करें, चाहे स्वास्थ्य की बात करें, चाहे सड़कों की बात करें, ये लोग अभी तक मूलभूत सुविधाएं भी सही ढंग से मुहैया नहीं करा पाए हैं।
अच्छा, भाजपा का कहना है कि इस बार 400 पार, तो इस पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, नारा देने से कुछ नहीं होता कि 405 पार कर दें और 543 सीटें हैं वो भी कह सकते हैं वो तो 543 पार, परंतु ये तो आने वाला समय बताएगा कि कितने से पार होते हैं। यदि इनको करना है 400 पार तो 400 पार न करके जो बहत्तर सौ रुपये में गेहूं का इन्होंने वादा किया है बहत्तर सौ पार करें, साढ़े चार सौ में सिलेंडर का वादा किया साढ़े चार सौ सिलेंडर पार करें, इकतीस सौ रुपये में धान का वादा किया है तो धान को इकतीस सौ रुपये पार करें।
कहीं ना कहीं आप कहीं ना कहीं आपको ऐसा नहीं लगता कि एक बड़ी चुनौती है, सामने वाले कैंडिडेट ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं और आगे समस्या और आ सकती है इस तरह से?
बिल्कुल बड़ी चुनौती नहीं है, बाहरी प्रत्याशी हैं, कोई लोकल के प्रत्याशी भी नहीं है, कोई ऐसा वो भी नहीं है कोई बड़ा वो हो। इससे पहले भी उन्हें इस क्षेत्र की जनता ने सवा लाख वोटों से हराया है, तो कोई काय की चुनौती, कोई चुनौती नहीं।
अच्छा, कहीं ना कहीं मोदी लहर पिछली बार काम कर गई, तो क्या इस बार भी मोदी लहर काम करेगी?
मुझे नहीं लगता कि इस बार कोई लहर है। इस बार तो महंगाई की लहर है, भ्रष्टाचार की लहर है, और जो पीड़ित हैं लोग, वो लहर है, कोई मोदी लहर नहीं है।
लगातार सिंधिया जी प्रयास कर रहे हैं और जगह जगह आज जैसे उनकी धर्मपत्नी भी यहाँ सवाल ली तो काफ़ी महिलाएं भी इकट्ठी हुई, तो कहीं ना कहीं पूरी दमदारी से इस बार वो चुनाव लड़ रहे हैं, कहीं कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। आप क्या कहेंगे?
देखिए, महिलाएं इकट्ठी हुई, अच्छी बात है, लेकिन आप अगर गए हो वहाँ, आपने कवरेज किया हो तो आप जरा अपना वीडियो पर गौर करें, उसमें देखें उसमें से कितनी महिलाएं आंगनबाड़ी की कार्यकर्ता हैं, कितनी महिलाएं आशा कार्यकर्ता थी, कितनी महिलाएं ऐसी थीं जो तीन सौ रुपये की मजदूरी में लाई गई हैं। उनका जनाधार खिसक गया है झूठा माहौल बनाने के लिए पैसे में और प्रशासनिक मशीनरी का दुरुपयोग करके। ये छोटी जो कर्मचारी हमारी बहनें हैं, उन पे दबाव बना के उनको टारगेट दे के भीड़ इकट्ठी करी जा रही है। हमारे ग्रामों के सरपंचों पे उनको दबाव में लिया जा रहा है, उनको मजबूर किया जा रहा है भीड़ इकट्ठी करने के लिए। मैं तो जब तारीफ मानूं जब वो अचानक आ जाएं और एक घंटे का समय दें कि भाई किसी गांव पहुंच के कब आ जाएं महिलाएं, या यदि वहाँ महिलाएं इकट्ठी हो जाएं तब हम माने।
अच्छा, लगातार कांग्रेस के बहुत से कार्यकर्ता हैं, बहुत से नेता हैं जो भाजपा की शरण में जा रहे हैं, इस पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, कार्यकर्ता और नेता भले जा रहे हों और यदि वो जा भी रहे हैं तो उन पर अनावश्यक रूप से दबाव, प्रेशर, किसी को केस में फंसाने की धमकी, किसी भी अनावश्यक रूप से किसी ना किसी प्रकार का दबाव बनाकर उनको दूसरी पार्टी में भेज, अपनी पार्टी में ले जा रहे हैं वो। और मैं तो ये कहता हूँ नेता चले भी जाएं, परंतु मतदाता को थोड़ी ले जाएंगे। मतदाता तो अपने मत का उपयोग करेगा और सही जगह करेगा।
तो कहीं ना कहीं इस बार लगता है कि आपको कांग्रेस से यहाँ से आपको विजय श्री हासिल हो सकती है।
एक हज़ार परसेंट विजयश्री हासिल होगी। पूरे क्षेत्र के मतदाताओं ने मन बना रखा है, कहीं से कोई संशय का विषय नहीं है। कांग्रेस पार्टी इस क्षेत्र से जीत के जाएगी।
अच्छा, कहीं और अभी सिंधिया जी ये हर मंच से बोलते हैं कि इस क्षेत्र से उनका जो है पुराना रिश्ता है और यहाँ के जो भी वोटर हैं, मतदाता हैं, वो उनके परिवार के सदस्य हैं, सदस्य बताते हैं।
अब सदस्य के लिए तो मुझे इतना इतिहास पता नहीं कि कौन सा खून का रिश्ता है सिंधिया जी से क्षेत्र की जनता का। और, और इस क्षेत्र की बात करें अगर आपकी खनिया धाना पिछोर की, तो जहाँ तक मुझे पता है ये तो स्वतंत्र स्टेट थी, ये तो सिंधिया जी के राज्य में का हिस्सा भी नहीं थी। जहाँ तक अगर मैं सही हूँ तो ये तो सिंधिया जी के उसमें नहीं था, तो यहाँ की जनता से ढाई सौ साल का संबंध कहाँ से हो गया? ये सवाल तो आप उनसे पूछें।
तो कहीं ना कहीं यहाँ पर साफ तौर पे दिख रहा है कि कांग्रेस के प्रत्याशी बड़ी जोर तोड़ से चुनाव लड़ने वाले हैं और जो उनके मुद्दे हैं उन पर वो भारी पड़ेंगे और आगे देखते हैं किस तरह से ये चुनाव रहेगा। कैमरा पर्सन अजय के साथ सचिन राजभट्ट, पिछोर, fast samachar.